हेलो जी नमस्कार, मेरा नाम bioaman है और स्वागत करता हूं आज के इस बेहतरीन और सबसे ज़्यादा शानदार वीडियो में। Today in this video I will discuss about the most important topic कि आपके Board exam में या फिर नीट एग्जाम में questions कहां से पूछे जाएंगे, एनसीईआरटी से पूछे जाएंगे या फिर नहीं, न्यू एनसीईआरटी का अपडेट क्या है, नई एनसीईआरटी से क्वेश्चन कितने पूछे जाएंगे, नई एनसीईआरटी में कितने चैप्टर हैं, ये सारा कुछ आपको हम आज इस वीडियो में प्यारे बच्चों बताने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जल्दी से अपने दोस्तों के पास सभी वीडियोस को शेयर कर दीजिएगा। देखिए, अगर हम बात करें आपकी क्लास इलेवेंथ के बारे में, ठीक है, क्लास इलेवेंथ की स्पेशली हम बायोलॉजी की बात करें, ठीक है, तो आपकी नई एनसीईआरटी प्यारे बच्चों चेंज हुई है और उस नई एनसीईआरटी में आपको टोटल चैप्टर पढ़ना है उन्नीस, ठीक है, क्लास इलेवेंथ में। ठीक है, क्लास इलेवेंथ में टोटल कितने चैप्टर आपको पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ उन्नीस चैप्टर पढ़ना है। और अगर बात की जाए बात की जाए क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी की, तो सिर्फ तेरह चैप्टर आपको पढ़ना है। कितने चैप्टर? तेरह चैप्टर। तो टोटल उन्नीस चैप्टर आपको इलेवेंथ में पढ़ना है बायोलॉजी में, जीव विज्ञान में, और तेरह चैप्टर आपको ट्वेल्थ में पढ़ना है जीव विज्ञान में। ठीक है, ये आपको अगर Board exam आप देने वाले हैं तो आपका पढ़ना है, क्योंकि आपके Board exam में Board exam में questions कहाँ से आते हैं, वो आते हैं आपके एनसीईआरटी से। ठीक है, कहाँ से आते हैं? एनसीईआरटी से आपके Board exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर बात की जाए नीट एग्जाम की, तो नीट एग्जाम के जो है क्वेश्चन वो भी एनसीईआरटी से ही आते हैं, लेकिन अभी एनसीईआरटी चेंज हुई है तो एनटीए ने, एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो नीट एग्जाम को कंडक्ट करवाती है, वो अपना ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं जारी की है। वो एग्जाम के लगभग एक महीने पहले ही वो अपना नोटिफिकेशन जारी करती है और बताती है कि हम यहाँ से क्वेश्चन पूछेंगे। और एनटीए ने पिछले वर्ष बताया था कि हम पूरी बायोलॉजी से, यानी कि पूरी बायोलॉजी क्लास इलेवेंथ की टोटल एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछेंगे और क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में चेंजेस इसी बार आए हैं। ठीक है, और आपको बता दें कि एनसीईआरटी के कुछ टॉपिक भी आपके कट हो गए हैं। जैसे बात करें इलेवेंथ में, ठीक है, ये आपके पास इलेवेंथ की एनसीईआरटी है, तो इलेवेंथ में टोटल आपको उन्नीस चैप्टर तो पढ़ने हैं, लेकिन कुछ चैप्टर के टॉपिक भी कट गए हैं। ठीक है, जब कुछ चैप्टर के टॉपिक कट गए हैं तो आपको और आसान हो गया है। ठीक है, आपको सबसे ज्यादा आसान हो गया है क्यों-, क्योंकि कुछ चैप्टर के टॉपिक भी कट गए हैं। और करें बात हम लोग ट्वेल्थ की, ठीक है, तो ट्वेल्थ में सिर्फ और सिर्फ आपको तेरह चैप्टर ही पढ़ने हैं। कितने? तेरह चैप्टर। सिर्फ तेरह चैप्टर आपको क्लास ट्वेल्थ में पढ़ने हैं बायोलॉजी में। ठीक है, और कुछ टॉपिक भी कटे हुए हैं, तो यानी कि सिलेबस आपका रिड्यूस हुआ है, बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस हुआ है आपके बोर्ड के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, और नीट एग्जाम में अभी हमको जब नीट का एग्जाम होगा तब हमको पता चलेगा। और आपको बता दें कि यदि आपने अभी तक bioaman से बायोलॉजी नहीं पढ़ी है तो आपने बहुत देर कर दिया है। आप लोग जल्दी से जाइए चैनल पर चैनल की प्लेलिस्ट चेक करिए और प्लेलिस्ट में क्लास इलेवंथ की प्लेलिस्ट है, क्लास इलेवंथ जीव विज्ञान, कक्षा ग्यारह जीव विज्ञान और कक्षा बारह जीव विज्ञान के नाम से प्लेलिस्ट है। वहां पर सभी वीडियोस आपके अपलोड किए गए हैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, या आप लोग वहां पर जाइए और अच्छे तरीके से आप लोग पढ़ सकें। ठीक है, तो आप लोग वहां पर जाइएगा, विजिट करिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, प्यारे बच्चों मेहनत करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best, thank you.